गुड मॉर्निंग बच्चों। कक्षा बारह की हिंदी क्लास में आपका स्वागत है। बच्चों, चलिए अब हम अभिव्यक्ति और माध्यम बुक से कुछ पढ़ लेते हैं। तो इसका पहला चैप्टर है जनसंचार माध्यम। आपने इलेवेंथ क्लास में संचार और जनसंचार को बहुत अच्छे से पढ़ रखा है। तो बहुत ज़्यादा डीप में जाने की, बहुत गहराई में उतरने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको इसको सारांश में ही शॉर्टकट में बताते हैं। तो बच्चों, क्या है जनसंचार? जनसंचार के लिए अंग्रेज़ी में कम्युनिकेशन शब्द का प्रयोग किया जाता है। यह कम्यून का, का अर्थ है बांटना या शेयर करना। इसकी उत्पत्ति लैटिन भाषा के शब्द कम्युनिस से हुई है, जिसका अभिप्राय है अपने मन के किसी विचार या भाव को दूसरों के साथ बांटना। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि संचार अपने भावों एवं विचारों को दूसरों से बांटने की एक महत्वपूर्ण और सार्थक प्रक्रिया है। ठीक है, अब आपने बहुत पहले पढ़ रखा है संचार के माध्यम से के बारे में, संचार क्या है, जनसंचार क्या है, उसका माध्यम क्या है, कितने प्रकार के होते हैं, सब कुछ पढ़ रखा है तो बहुत गहराई में जाने की ज़रूरत नहीं है, है कि नहीं बच्चों? फिर भी अगर नहीं समझ में आए तो बताइएगा, फिर से बताऊँगी। ठीक है, चलिए अब हम आगे बात कर लेते हैं संचार के तत्व पर। तो बच्चों, संचार के तत्व क्या हैं, इसको भी आप जानते होंगे, फिर भी हम बता देते हैं, देख लीजिए। संचार के तत्व, पहला है संचारक। संचारक किसे कहते हैं? संचारक उसे कहते हैं जो संचार करता है, मतलब संचार को भेजता है। देखिए, संदेश भेजने वाले को संचारक कहते हैं। संचार प्रक्रिया इसी एक तत्व से शुरू होती है। मतलब अगर संचारक ही ना हो तो संचार प्रक्रिया कैसे हो सकती है? अगर कोई संदेश भेजने वाला ही नहीं रहेगा तो संदेश निकलेगा कहाँ से? जाए, जाने का तो सवाल ही नहीं होता। तो सबसे पहला तत्व क्या है? संचारक। तो जब संचारक एक उद्देश्य के साथ अपने किसी विचार या संदेश या भावना को किसी दूसरे तक पहुंचाना चाहता है, तब संचार प्रक्रिया की शुरुआत होती है। इसके अन्य नाम भी हम आपको बता देते हैं, आपने पढ़ा होगा लेकिन इतना आपको याद नहीं होगा, एलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा इसके सारे नाम, लेकिन फिर भी हम आपको बता देते हैं। संचारक के को क्या कहते हैं? स्रोत भी है, ये संचार का स्रोत भी है। ये क्या है? प्रेषक भी है। इसको अभिव्यक्ति और भा इसके भाषा के माध्यम में इसको इस भाषा में मतलब इस पुस्तक की भाषा में संप्रेषक भी कहते हैं, इसे संवाहक भी कहते हैं, एनकोडर कहते हैं, कम्युनिकेटर भी कहते हैं और सेंडर भी कहते हैं। दूसरा माध्यम क्या है इसका? संकेतीकरण। तो संकेतीकरण क्या है? आपने वो शॉर्ट हैंड टाइप ये सब सुना होगा ना बच्चों? वैसे भी आप जब व्हाट्सएप की बात कर लेते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज लिखते हो तो कैसे लिखते हो शॉर्टकट में? जैसे हैप्पी बर्थडे का आप क्या लिखते हो? क्या लिखते हो हैप्पी बर्थडे का? है ना? तो आप शॉर्टकट में, जैसे आप शॉर्टकट में चीज़ों को लिखते हो उसमें, वैसे ही यहाँ पर ये जो संकेतीकरण है, इसी लंबी बातों को शॉर्ट में कहने का एक तरीका है, चिन्ह है। मतलब बातों को विचार को संकेत चिन्ह में बदलने की प्रक्रिया को संकेतीकरण कहते हैं। और इसको भाषा से भी लगा सकते हैं कि हम अपने जिस अपने जिस रिलेटिव के पास या जिस जानने वाले के पास संदेश भेज रहे हैं, वो उस चिन्ह को समझे। जैसे कि आ, कोई बंगला भाषी है और उसे हिंदी बिल्कुल नहीं आती, तो हम उसे हिंदी में अगर कोई संदेश देंगे, इस चिन्ह में लिपि में देंगे तो वो नहीं समझ पाएगा। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम उसे हिंदी में देंगे या हम उससे पूछेंगे, उसको इंग्लिश आती है, उसको इंग्लिश में देंगे, या या तो फिर हम बंगला अगर हमें थोड़ी बहुत आती है तो हम उसमें देंगे, है ना। तो इस तरह से उसको, उस चिन्ह को, मतलब संदेश भेजने का जो चिन्ह होता है, उसको, उस चिन्ह को बदलने की जो प्रक्रिया होती है उसी को संकेतीकरण कहते हैं। इसे कूटीकरण भी कहते हैं। मतलब शॉर्टकट में किसी को दिया हमने और वो उसको समझ जाए। जैसे किसी ऑफिस की कोई भाषा होती है, हर ऑफिस, स्कूल, लैब, सबके एक अपना अपना एक कूटीकरण चिन्ह होता है, कोड होता है कि इसका ये कोड लिखा, इसका इसका ये मतलब होता है। तो इसके लिए क्या होता है कि ये जो लिखने वाला है और समझने वाला, दोनों उस कोड से, उस भाषा से परिचित हों, दोनों उसको जाने, तभी संकेत जो संचार की प्रक्रिया है सार्थक हो पाएगी। एक तो सारे चिन्हों को अच्छे से जानता है और दूसरा नहीं जानता तो नहीं हो पाए, तो संचार प्रक्रिया बाधित होगी, वो नहीं हो पाएगी। इसे एनकोडिंग नाम से भी जाना जाता है। यह संचार प्रक्रिया का दूसरा चरण है। भाषा एक प्रकार का कोड चिन्ह या कोड है। हमने बता दिया आपको कि भाषा क्या है, भाषा भी एक प्रकार का चिन्ह ही है। जैसे कि विश्व में बहुत सारी भाषाएँ होती हैं तो हम सभी भाषाओं को नहीं जानते या कोई भी व्यक्ति सभी भाषाओं को नहीं जानता। बहुत से बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली जो है तो कह सकते हैं कि वो दस पंद्रह भाषाएँ जानता है, उसका नाम हो जाता है, वो चार से छः भाषाएँ जानता है। नहीं तो अमूमन व्यक्ति दो भाषा जानते हैं, एक अपनी मूल भाषा और एक दूसरी इंग्लिश भाषा। ठीक है? बहुत से लोग अपनी अपनी जो मातृभाषा होती बस उसी को जानते हैं, है ना? तो अपनी जो मातृभाषा होती है उसको हर व्यक्ति जानता है, चाहे वो पढ़ा लिखा हो या ना हो। तो हम अगर स्थानीय समाचार उसमें कोई संचार प्रेषित करते हैं तो हम स्थानीय भाषा का ही प्रयोग करते हैं और वही तब जाकर वो जो संचार प्रक्रिया होती है वो ज़्यादा सफल होती है। चलिए अब तीसरी प्रक्रिया क्या है? तीसरी प्रक्रिया है संदेश। तो संदेश क्या है? संचारक द्वारा दूसरे को जो कुछ प्रेषित किया जाता है, जो दिया जाता है, जो बताया जाता है, उसी को संदेश कहते हैं। यह संदेश क्या है? लिखित और मौखिक और संकेतात्मक भी हो सकता है या शारीरिक हाव भाव के रूप में भी भेजा जा सकता है। देखिए, हम अपने संदेश को लिखकर भेजते हैं किसी के पास, लिखकर दिखाते हैं, हम ओरल में बताते हैं, मुँह से बोलकर बताते हैं अपनी बात को, अपनी बात को हम बोलकर भी कहते हैं और हम संकेत के द्वारा भी कहते हैं। जैसे कि इशारे के द्वारा बताते हैं, जैसे आप अपनी उंगली को मुँह पे रखकर चुप रहने का इशारा करते हो तो हम आ, ऐसे भी कहते हैं संकेत के द्वारा और अपने शारीरिक हाव भाव से भी। जैसे आपसे किसी ने पूछा कि बेटा आज आप इस सब्जेक्ट की कॉपी लाए हो, आप हाँ या ना में अपना बोलो नहीं, हाँ या ना में अपने सिर को आप हिला दो। तो इस तरह से भी आपका जो मैसेज है, जो संदेश है, जो प्रश्न करता है, जो पूछने वाला है, उसके पास पहुँच जाता है। या तो आपने लिख कर दिया तब भी उसने पढ़कर समझ लिया, आपने मुँह से बोलकर बताया तब भी पहुँच गया, और संकेत दिया आपने तब भी पहुँच गया, आपने अपने शरीर के हाव भाव चेष्टाओं के द्वारा बताने की चेष्टा की, उससे बताया, आपने प्रयास किया, तब भी आपका जो संदेश है वो पहुँच गया, तो भी आपकी संचार प्रक्रिया यहाँ पर सफल हो गई। अब क्या है अगला पॉइंट? संचार माध्यम। संचार माध्यम क्या है? संचार माध्यम जिस वस्तु का प्रयोग कर संदेश प्रापक तक पहुंचाता है उसे माध्यम कहते हैं। मतलब जो संचारक है वो जिन वस्तुओं का प्रयोग करता है प्राप्तकर्ता तक पहुँचाने के लिए, मतलब जिसके पास वो संदेश भेजता है, भेजने वाला जिसके पास भेजता है, वो भेजने के लिए जिन चीज़ों का सहारा लेता है उसे क्या कहते हैं? माध्यम। जैसे टेलीविज़न, समाचार पत्र, टेलीफोन, इंटरनेट आदि क्या है? माध्यम है। आजकल तो जो फ़ोन है, मोबाइल फ़ोन, इसका ये संचार प्रक्रिया का सबसे सख्त, सबसे अनिवार्य माध्यम बना हुआ है, सबसे लोकप्रिय माध्यम भी है। हम ज़्यादातर बातें इसके द्वारा पहुँचा देते हैं। और प्रापक क्या है? प्रापक वही, प्रापक का मतलब वही है प्राप्तकर्ता। वो जो संचारक जिसके द्वारा, जिसके सहायता से जिसके पास संदेश पहुंचाता है वो प्रापक होता है। मतलब जो संदेश को ग्रहण करता है, जो सुनता है, समझता है, जिसके पास वो मैसेज जाता है, जिसके पास मैसेज जाता है, वो क्या है? प्रापक अर्थात प्राप्तकर्ता कहलाता है। अगला क्या है? संकेत वाचन। प्रापक द्वारा संकेत वाचन, प्रापक प्रापक द्वारा संदेश उसी अर्थ में अपने मस्तिष्क में ढाल लेने की प्रक्रिया को संकेत वाचन कहते हैं। मतलब जो संदेश उसे संचारक के द्वारा मिला, जैसा मिला, उसने उसी रूप में अपने मन में उसे बिठा लिया, मतलब उसी को अक्षरशः सही मान लिया, उसमें अपना मन उसमें कुछ नहीं मिलाया कि नहीं ऐसा वैसा कुछ नहीं जोड़ा। उसने जैसा समाचार सुना, देखा, समझा, उसने उसी को अपने मन में बिठा लिया, उसके मन में वो बात बैठ गई। ये क्या है? संकेत वाचन कहलाता है। इसे कूटवाचन या डिकोडिंग भी कहा जाता है। प्राप्तकर्ता प्राप्त संदेश का कूटवाचन यानी डिकोडिंग करता है, अर्थात वह प्राप्त संदेश में निहित अर्थ को समझने की कोशिश करता है, उसका प्रयास करता है कि अर्थ क्या है इसका। और संचारक और प्राप्तकर्ता दोनों इसमें प्रयुक्त कोड से परिचित होना आवश्यक है। जैसे मैंने मैंने आपको ऊपर बताया कि जो संदेश भेजने वाला है उसको भी उस भाषा का पूरा ज्ञान होना चाहिए जिस भाषा में वो संदेश भेज रहा है, और जिसके पास भेज रहा है उसको भी उस भाषा का, उस कोड चिन्ह का पूरा ज्ञान होना चाहिए। अगर दोनों में किसी एक को के पास उसका सही ज्ञान नहीं है उस भाषा का, तो संचार प्रक्रिया यहाँ पर अधूरी रह जाएगी। यहाँ पर संचार प्रक्रिया अधूरी क्या, अपूर्ण ही रह जाएगी, वो पूरी ही नहीं हो सकती जब तक कि दोनों के पास, मतलब प्राप्तकर्ता के पास और संचारक के पास, दोनों के पास उस भाषा का ज्ञान ना हो। अगला क्या है? फीडबैक। फीडबैक आप जानते होंगे। तो जब ये प्राप्तकर्ता संदेश को पा करके अब उसके प्रत्युत्तर में जो कुछ बताता है, जो कुछ लिखता है, जो अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करता है, उसे क्या कहते हैं? फीडबैक। फीडबैक से पता चल जाता है कि प्राप्तकर्ता को ठीक ठीक से मैसेज पहुँच गया कि नहीं। जैसे आपने, हम व्हाट्सअप मैसेज की बात करते हैं, जैसे आपने किसी को व्हाट्सअप मैसेज किया अब आप उसका रिप्लाई नहीं आया तो आपको शक होता है, पता नहीं उन, उन, उनके पास पहुँचा कि नहीं, पता नहीं उन्होंने पढ़ा कि नहीं पढ़ा मैसेज को। लेकिन अगर उन्होंने रिप्लाई कर दिया, आपके जो भी आपने उसमें सवाल किए थे, जो भी कहा था उसका उन्होंने जवाब दे दिया, तो आप श्योर हो जाते हो कि हाँ, आपका मैसेज ठीक ठीक से उनके पास पहुँच गया और उन्होंने उसका ठीक ठीक से अर्थ समझ लिया, उन्होंने तब आपको जवाब दे दिया। अगला पॉइंट है आपका शोर। शोर उसी शोर को कहते हैं, जैसे कि आप क्लास में जो शोर होता है वो शोर नहीं है यहाँ पर, लेकिन कुछ हद तक उससे मिलता जुलता है ये शोर। क्योंकि शोर क्या है, इस प्रक्रिया में जो संचार प्रक्रिया होती है वह बाधित हो जाती है, वो नहीं हो पाती, पूर्ण नहीं हो पाती, क्योंकि कई तरह से कई कारणों से जो ये संचार प्रक्रिया है, जो संदेश है, वह प्राप्तकर्ता तक ठीक ठीक से पहुँच नहीं पाते या प्राप्तकर्ता उसका ठीक ठीक अर्थ नहीं निकाल पाता। तो यह प्रक्रिया मानसिक भी हो सकती है, तकनीकी भी हो सकती है और भौतिक भी हो सकती है। तो जैसे कभी-कभी आपका मन सही नहीं है, आपका स्वास्थ्य सही नहीं है, तो आपने संदेश सुना और आप आपको नहीं समझ में आया, क्योंकि आप उस आपका मन उस हिसाब से नहीं है, तो आपको सही से समझ में नहीं आया। कभी-कभी कोई तकनीकी खराबी आ जाती है, जैसे आजकल ऑनलाइन क्लासेस चल रही है, तो आप पढ़ना चाह रहे हो लेकिन पता चला कि नेट नहीं आ रहा है, नेट नहीं आने के कारण मैसेज आप तक नहीं पहुँच पाया, आप उस क्लास को आप नहीं ले पाए। तो इन ये जो प्रक्रिया है, इसके कारण जो संचार प्रक्रिया है वो बाधित होती है और इसी बाधा को कहते हैं शोर। तो बच्चों, अगला है संचार के प्रकार। संचार के प्रकार हम आपको अगली वीडियो में पढ़ाएँगे। धन्यवाद बच्चों।